नमस्कार दोस्तों मैं हूँ समी बूल्शकाई में आपका स्वागत है आँखें हमारे शरीर का सबसे महतपूरंग है लेकिन आज की भागदाड भरी जिंदेगी में हम अपनी आँखों की सेहत को नजर अंदास कर देते हैं मुबाइल टीवी और लेपटॉप के लगतार और ज्यादा इस्टेमाल से आँखों में दर्द होना आम बात है ज्यादा देर स्क्रीन देखने का हमारी आँखों पर बुरा असर पड़ता है इस दोरान आँखों की रोशनी कमजोर होने लगती है ऐसे में हम ना चाहें तो भी चश्मा पहनना जरूरी हो जाता है ऐसे में आँखों के लिए आवला बहुत फाइदेमन माना गया है आवला का नियमित सेवन करने से आँखों की रोशनी हमेशा बनी रहती है साथी आँखों में जल्दी कोई संक्रमन भी नहीं होता आप चाहें तो कच्चा आमला भी खा सकते हैं आप आमला जैम या कैंडी भी बना सकते हैं आँखों की रोशनी बढ़ाने के लिए ये जूस काफी असरदार होता है आप चाहें तो आमले का मुरब्बा भी खा सकते हैं इससे भी आँखों को फाइदा मिलता है इसके अलावा आमला diabetes patient के लिए काफी असरदार होता है अगर आप आमले का सेवन रोजाना करते हैं तो आपका sugar level बहुत हद तक control में रह सकता है साथ ही अगर आपको acidity की समस्या हो तो आप आमले का सेवन कर इस तरह की समस्याओं से निजात पा सकते हैं जी हाँ आमला में मौजूद vitamin C acidity की समस्या को भी mintoo में गायब कर देता है इसका सेवन आप अपच जैसी समस्याओं में भी कर सकते हैं वहीं ये चेहरे पर कील मोहासू की समस्या में भी फायदेमन होता है कभी कभी तो ये समस्या इतनी ज्यादा चेहरे पर आ जाती है कि खुपसूर्ती मानों कहीं खो जाती है ऐसी समस्याओं से जल निजात पाने के लिए अगर आप रोजाना आमला का सेवन करें तो चेहरे के दाग दब्बे तो दूर हो ही जाएंगे बल की चेहरा गलो भी करना शुरू कर देगा इसके अलावा बालों के लिए भी आमला बहुत फायदेमन माना जाता है दरसल बाल जड़ना आज कल बहुत आम हो गया है बालों के ऐसी समस्याओं से जल निजात पाने के लिए अगर आप रोजाना आमला खाएं तो आपके बाल तो मजबूत होंगे ही साथ ही साथ काले और गने भी बहुत जल नज़र आने लगेंगे फिलाल इस वीडियो में इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें शेयर करें और हमारा चैनल बोल्ड स्काई को सब्सक्राइब करें